यहाँ उपस्थित सभी लोगों को मेरा सादर प्रणाम। मैं नंदना मुरली, कक्षा 10 से श्री रामकृष्ण विद्या निकेतन पब्लिक स्कूल नंद नंदकरा। आज मैं यहाँ आपके सामने प्रदूषण इस विषय में कुछ कहने का अवसर मिला है। आप लोग जानते होंगे कि आज हमारे देश में प्रदूषण बढ़ता जा रहा है। इन सब का कारण हम ही हैं। मनुष्य के बढ़ते हुए बहुत ही आवश्यक ये ही हमारे प्रदूषण को बढ़ता जा रहा है। हमारे देश में हम तीन तरह के प्रदूषण देख सकते हैं, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण। पहले ही मैं आपके सामने वायु प्रदूषण के बारे में कहना चाहती हूँ। कारखानों और वाहनों से निकलने वाली धुआं, फैक्ट्रियों से निकलने वाली धुआं, ये सब वायु प्रदूषण का कारण बनता है। और मैं जल प्रदूषण के बारे में कहना चाहती हूँ। जब हम बाहर जाते हैं तो हम नदियों और समुद्र में हम कूड़े कचरे और प्लास्टिक के बने हुए उत्पन्न डालते हैं। ये सब पानी को बहुत ही खतरनाक अवस्था में डालते हैं। जब ये पक्षी और मृग ये पानी पीते हैं, वे तुरंत ही मर जाते हैं। अब तीसरे मैं आपके सामने ध्वनि के प्रदूषण के बारे में कहना चाहती हूँ। ध्वनि मतलब सुनना, तो सुनने में प्रभाव पड़ना पर परिस्थिति को मैं ध्वनि प्रदूषण कहना चाहती हूँ। जब कारखानों से निकलने वाले वो ध्वनि है, ये सब हमारे ध्वनि प्रदूषण का कारण बनता है। इन सब के कारण हम मनुष्य ही हैं। ये सब को हम निकालने का लिए के लिए हम एक साथ आगे बढ़ेंगे और पेड़ पौधे उगाएंगे। एक मनुष्य एक पेड़, अगर हम ऐसे समस्या में आगे बढ़ेंगे तो हमें ये प्रदूषण को ही हम यहाँ से निकाल सकते हैं। तो मैं आपसे इतना ही कहना चाहती हूँ कि आज से ही अब संविधान कीजिए, एक साथ हाथ हाथ जोड़कर आगे निकलिए और ये प्रदूषण से एकदम से हटाइए। इसके साथ मैं अपनी भाषण समाप्त करना चाहती हूँ। धन्यवाद।